भारत एक कृषि प्रधान देश है, जहां 70 प्रतिशत आबादी या तो खेती से या फिर खेती संलग्न बिजनेस से जुड़ी हुई है। खेती हजारों साल की पुरानी व्यवस्था है। खेती का डेवलपमेंट देश के कल्चर, वातावरण और टेक्नोलॉजी पे आधारित है। हमारे लिए गौरव और खुशी की बात यह है कि आज भारत कृषि क्षेत्र में हर रोज नई नई तकनीक उजागर कर रहा है या तो अपना रहा है। खुशी खुशी खेडूत भाई उसको अपनी खेती में अपना रहा है। बढ़ती आबादी और बढ़ती उनकी खाने पीने की मांग को लेते हुए आने वाले दिनों में खेती की मांग खूब बढ़ने वाली है और किसान भाइयों का दायित्व बनाता है कि देश की अन्न और फल, शाकभाजी की बढ़ती मांग को गुणवत्ता युक्त खेत उत्पादनों से पूर्ण करे और इसी मांग को पूर्ण करने हेतु आज RETRO Agri Solutions Private Limited किसानों के साथ जुड़कर नई नई किस्मों के गुणवत्ता युक्त खेत उत्पादन को बढ़ाने सतत प्रयास कर रही है। जैसे आज हम बात करेंगे मिर्च की। आज बाजार में मिर्च की ढेर सारी किस्म की जात उपलब्ध है, पर रिट्रो की Mahishmati 44 की बात ही कुछ और है। इस मिर्च की जात में पौधा ऊपर से फैला हुआ होता है ताकि खेडूत भाई बड़ी आसानी से फल की तुड़ाई कर सकता है। अगर Mahishmati 44 से होगी तुड़ाई आसान तो क्यों होगा किसान परेशान। Mahishmati 44 के पत्ते एकदम खुले हुए मध्यम आकार के होते हैं, जिससे कीड़े पड़ने की संभावनाएं कम हो जाती है। कम कीड़े, उपज ज्यादा, यही तो है Mahishmati 44 का फायदा। Mahishmati 44 के फल घाटे हरे रंग के मध्यम लंबाई के होते हैं। फल एकदम चमकीला होता है। अगर किसान भाई हरी मिर्च बाजार में बेचना चाहे तो उसको बेचकर अच्छा दाम कमा सकता है और अगर सूखी मिर्च बनाना चाहे तो भी Mahishmati 44 का फल उसके ज्यादा बीज होने के कारण एकदम अनुकूल है। यानी किसान भाई हरी और लाल दोनों प्रकार के मिर्च बाजार में अच्छे दाम में बेचकर बढ़िया मुनाफा कमा सकता है। हरा हो या लाल, मुनाफा बेमिसाल। Mahishmati 44 की एक और खास बात यह है कि ये जात वायरस रोग के सामने सहनशील है। परिणाम स्वरूप दवाई का खर्च भी कम रहता है। Mahishmati 44 लंबे परिवहन के लिए योग्य विकल्प है। Mahishmati 44 के अधिक तीखापन से मिर्च पाउडर में उसकी मांग हमेशा ज्यादा रहती है। तो किसान भाइयों, चूक ना जाना, Mahishmati 44 ही लगाना। रिट्रो है तो किसानों का मुनाफा पक्का। रिट्रो है तो किसानों का मुनाफा पक्का।